तो हेलो भाई, राम राम, कैसे हो आप सभी लोग। आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि इंडिया में जो मोस्ट कॉम्पिटिटिव सिडान या सब कॉम्पैक्ट सिडान सेगमेंट है वो हमारे सामने है। वे तीनों गाड़ियाँ आप अपने सामने देख सकते हो। इधर आपकी honda amaze, बीच में है hyundai aura एंड साइड में मारुति सुजुकी Swift Dzire। अब ये बेसिकली तीनों गाड़ियाँ आपस में कॉम्पिटिटर है। जब कोई इंसान सब कॉम्पैक्ट सिडान में जाना चाहता है, सिडान सेगमेंट में जाना चाहता है, तो उनके दिमाग में ये कन्फ्यूज़न ज़रूर आता है कि इन तीनों में से कौन सी गाड़ी ले। तो इस video main hum आप लोगों के सामने इन तीनों गाड़ियों का एक कंपैरिजन लेके आने वाले हैं एंड इस कंपैरिजन में हम हर एक फैक्टर की बात करेंगे, including each and everything. I am sure कि आप लोगों के मन में जितने भी डाउट्स होंगे वे सब क्लियर हो जाएंगे। तो भी कुछ बच जाए तो आप नीचे कमेंट करके बता सकते हो। video को शुरू करते हैं दोस्तों एंड सबसे पहले बात करते हैं गाड़ी के ओवरऑल लुक्स की। सबसे पहले आप देखोगे अगर हम honda amaze की बात करें तो आपको दिखने में एक बल्कि लुक लगेगा, काफ़ी स्ट्रॉन्ग फीलिंग आएगी एंड दिखने में भी ये लगेगा कि हाँ कुछ बिल्ड क्वालिटी गाड़ी की काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। ये है hyundai aura, लुक इसका भी काफ़ी डिसेंट है एंड एक सब कॉम्पैक्ट सिडान गाड़ी है एंड ये भी थोड़ी सी आपको बल्कि दिखने में लगेगी, बिल्ड क्वालिटी आपको इसकी भी अच्छी लगेगी। तीसरे नंबर पर आती है इंडिया में बहुत ज़्यादा चलने वाली और बहुत ज़्यादा टाइम से चलने वाली मारुति सुजुकी Swift Dzire। बहुत ज़्यादा रिलायबल मानते हैं लोग इस गाड़ी को एंड बहुत ज़्यादा हैंडी भी मानते हैं। तो one of the most selling जो है सिडान आप कार बोल सकते हो मारुति सुजुकी Swift Dzire को। अब लुक्स भाई पर्सन टू पर्सन डिपेंड करते हैं, इस वजह से लुक्स पे हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे। बात यहाँ पर कर लेते हैं जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है एंड इंपॉर्टेंट फैक्टर है कंसिडर करने के लिए, वो है इन गाड़ियों के ट्रांसमिशंस। बात करें hyundai aura की तो ये आपको पेट्रोल में भी मिल जाएगी, पेट्रोल प्लस सीएनजी में भी अवेलेबल मिल जाएगी एंड डीजल ऑप्शन में भी आपको अवेलेबल हो जाती है। उसी के साथ में ये इंडिया की पहली गाड़ी है जो आपको सब कॉम्पैक्ट सिडान में सीएनजी ऑप्शन में अवेलेबल मिलती है और ये इसका एक बहुत बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है जो हम लोगों को कंसिडर करना चाहिए। थर्ड नंबर पर आती है अपनी honda amaze, ये अपने को पेट्रोल में मिल जाती है एंड डीजल में भी मिल जाती है। एंड ट्रांसमिशन की बात करें तो होंडा के ट्रांसमिशन भाई बहुत प्यारे होते हैं, जो उनकी पावर डिलीवरिंग कैपेसिटी होती है, पीक जो टॉर्क डिलीवरिंग कैपेसिटी होती है वो काफ़ी बढ़िया होती है। सेम विद द Hyundai, काफ़ी रिफाइंड इंजन बनाता है एंड मारुति के इंजन भी काफ़ी अच्छे होते हैं, काफ़ी रिलायबल इंजन आप उन्हें मान सकते हो। लेकिन जब इंजन और परफॉर्मेंस की हम बात कर ही रहे हैं तो यहाँ पर हम बात करेंगे इसकी स्टेबिलिटी की एंड इसकी हाई स्पीड्स पे परफॉर्मेंस की। तो जो कॉन्फिडेंस आपको, सबसे पहले बात करते हैं मारुति की, तो मारुति आपको काफ़ी बढ़िया जो है कॉन्फिडेंस देने वाली है, बट अगर आप हाई स्पीड्स करोगे तो इसका कर्व वेट कम होने की वजह से, नेट वेट कम होने की वजह से आप कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस लूज़ कर दोगे। वो स्टेबिलिटी, वो ग्रिप आपको नहीं मिल पाएगी, specially on the highways whenever you are driving this car. तो थोड़ा बहुत आपको स्टेबिलिटी का इशू लगेगा, कॉन्फिडेंस लूज होता हुआ दिखाई देगा and specially around the corners जब आप कभी कटिंग्स वगैरह करोगे तो you will feel like it should have little more weight.
बाकी बात करें hyundai aura की, तो इसका वेट थोड़ा सा ज़्यादा है, बिल्ड क्वालिटी भी थोड़ी सी बेटर है, तो स्टेबिलिटी इस गाड़ी में बहुत बेहतरीन मिलती है। परफॉर्मेंस भी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाएगी। मैंने 160 की टॉप स्पीड की हुई है, वो भी सीएनजी पे दो लोगों को बैठा के, उसके ऊपर भी गाड़ी जा सकती थी बट मैंने नहीं चलाई। पेट्रोल पे तो डेफिनेटली और ज़्यादा अच्छा यहाँ पर hyundai aura करती है। अब बात करते हैं honda amaze की, तो भाई होंडा के जो इंजन्स होते हैं, whether it is Honda City और honda amaze, वो बहुत ही प्रीमियम इंजन बनाती है एंड उनकी जो पावर डिलीवरिंग कैपेसिटी होती है बहुत शानदार होती है। मतलब आपको अगर हाई स्पीड टच करनी है, मतलब एक तरीके से ड्रैग रेस करनी है, तो शायद ही इससे बेटर ऑप्शन कोई हो। जो आपको एकदम से ये है कि 150 टच करनी है तो बहुत ही प्यारी तरीके से वो टच करेगी, और ख़ास करके अगर डीजल में होगी तो बहुत बेहतरीन जो है आपको इसमें पावर मिलने वाली है। अब ये सारी चीज़ें तो हो गई पावर की, इंजन की, ट्रांसमिशन की। बात करते हैं इनकी बिल्ड क्वालिटी की, तो भाई ग्लोबल एनकैप के हिसाब से देखे जाए तो ये गाड़ी बिल्कुल भी सेफ़ नहीं है, बिल्ड क्वालिटी काफ़ी वीक है। इसका जो है ग्लोबल एनकैप टेस्ट नहीं हुआ है, बट नियोस के प्लेटफॉर्म पे बनी हुई है, तो नियोस को दो स्टार सेफ्टी रेटिंग मिली थी, शायद उतनी इसको मिले, शायद ज़्यादा मिल जाए, शायद कम मिल जाए, पता नहीं है। But comparatively Maruti Suzuki Swift Dzire के हाँ थोड़ी सी बेटर इसकी बिल्ड क्वालिटी ज़रूर है। एंड बात करें honda amaze की, तो इन तीनों में सबसे ज़्यादा बेटर जो बिल्ड क्वालिटी है वो आपको honda amaze की मिलने वाली है। अब गाड़ी लेने से पहले आप लोगों को गाड़ी लेनी होगी तो एक और मेन चीज़ होती है रिसेलिंग वैल्यू की। भाई ऐसी गाड़ी तो इंसान लेगा ना जो पाँच सात साल बाद में चलाने के बाद में रिसेल कर पाए, उसकी अच्छी वैल्यू मिल जाएगी। तो रिसेलिंग वैल्यू के हिसाब से सबसे बेटर गाड़ी आपको मिलने वाली है मारुति सुजुकी Swift Dzire, या मारुति की कोई भी गाड़ी हो रिसेलिंग में उसको बीट नहीं कर सकती। उसके अलावा फिर आपको जो है Hyundai की मिल जाएगी। Hyundai में भी जो ज़्यादा वेरिएंट होंगे, जो ज़्यादा चलने वाली, जैसे वरना हो गई या इस तरह की गाड़ी हो गई, हालांकि सिडान गाड़ियों के प्राइसेस बहुत जल्दी घट जाते हैं सेकेंड हैंड मार्केट में जाते ही। तो कंपेरेटिवली सबसे ज़्यादा रिसेलिंग वैल्यू आपको मारुति की मिलेगी, फिर Hyundai की मिलेगी and in the last Honda की मिलेगी। अगर होंडा ज़्यादा परफॉर्म करती, ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करती तो डेफिनेटली आपको होंडा की भी रिसेलिंग वैल्यू ज़्यादा ही मिलती है एंड सबसे ज़्यादा रिसेलिंग वैल्यू उसी गाड़ी की मिलती है जो रोड पे ज़्यादातर दिखती है। अब बात करते हैं स्पेस की, कंफर्ट की, क्योंकि आप लोग गाड़ी लोगे तो ये चीज़ इंसान जरूर कंसिडर करता है कि लॉन्ग ड्राइव कर रहा हो या लॉन्ग रन के लिए कहीं जाना हो, कंफर्ट कैसा है, स्पेस कैसा है। तो तीनों गाड़ी में अगर हम कंपेयर करें तो मारुति जो Swift Dzire अपने को मिलती है, स्पेस उसमें भी अच्छा मिल जाता है, तीनों सेम ही सेगमेंट की गाड़ी है। बट कंफर्ट एक अलग चीज़ होती है, स्पेस एक अलग चीज़ होती है। स्पेस आपको वैगनार में भी मिलता है, स्पेस आपको आई टेन नियोस में भी मिलता है, बट कंफर्ट की जो बात होती है वो कंपेरेटिवली इन बाकी गाड़ियों से आपको उसमें कम फील होगी, specially on the long run. And वहीं बात करोगे आप honda amaze की, तो honda amaze काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल गाड़ी है, काफ़ी प्यारी सिटिंग क्वालिटी आपको उसमें मिलती है, ड्राइविंग क्वालिटी मिलती है, रियर स्पेस काफ़ी ज़्यादा कॉम्फी आपको फील होने वाला है honda amaze में, क्योंकि इसकी सिटिंग पोस्चर भी थोड़ा आपको स्ट्रेट मिलता है as compare to other cars. And अब बात करें तीसरी गाड़ी की, hyundai aura की, तो इस गाड़ी के बारे में एक चीज़ बोलना चाहूँगा कि सीएनजी में तो है ही ये, तो इसका प्रो है ही है, एक जो है पॉजिटिव पॉइंट है।
बट सेकंड अगर इसका बोला जाए और one of the main USP बोला जाए, मैं अपनी और वीडियोस में बोलता हूँ, तो इसका मेन यूएसपी है भाई कंफर्ट। इस गाड़ी में आपको जो है लंबर सपोर्ट की भी फील नहीं होगी, आपको बैक को इस तरीके की आपको सपोर्ट्स मिलेगी। प्लस स्पेस बहुत ज़्यादा है, पीछे जो है आपको उसमें आर्मरेस्ट भी मिल जाती है और लॉन्ग डिस्टेंस में आपको बहुत कंफर्टेबल फील होने वाला है इस गाड़ी में। अब बात कर लेते हैं भाई यहाँ पर माइलेज की। माइलेज फैक्टर बहुत ज़्यादा मेन करता है एंड आप लोगों को पता है इसका जवाब क्या होने वाला है। Mileage queen is always Maruti Suzuki Swift Dzire. तो सबसे ज़्यादा माइलेज आपको स्विफ्ट में मिलता है। उसके बाद में इससे एक दो किलोमीटर पर लीटर कम का माइलेज आपको उसमें मिलता है एंड इससे भी थोड़ा बहुत कम माइलेज आपको इसमें मिलेगा पेट्रोल पे। एंड डीजल में बात करेंगे तो डीजल पे भी सेम ही होने वाला है, सबसे ज़्यादा mileage Maruti, then Hyundai Aura and after that Honda Amaze. तो ये हो गया भाई माइलेज फैक्टर। अब बात कर लेते हैं मेंटेनेंस की, आफ्टर सेल सर्विस की, कि भाई कितना मेंटेनेंस आता है, ये एक और मेन कंसिडरेशन होता है भाई। तो मेंटेनेंस सबसे कम, सबसे रिलायबल गाड़ी मानी जाती है मारुति सुजुकी Swift Dzire, जो कि होती भी है डेफिनेटली। बट एक चीज़ मैं आपको बोलना चाहूँगा, सेम होती है आपकी हुंडई, क्योंकि अगर मैं बात करूँ इस गाड़ी की मारुति सुजुकी Swift Dzire की, तो इसकी पांचवी सर्विस बीस हज़ार रुपये की हुई है, जिसमें एक थोड़ा सा काम हुआ था चार पाँच हज़ार रुपये का, बाकी पंद्रह हज़ार की नॉर्मल फिफ्थ सर्विस थी इसकी। फोर्थ सर्विस में इसकी नाइन थाउजेंड कॉस्टिंग आई थी। एंड सिमिलर जो है आपको मिलने वाली है होंडा में। डिपेंड करता है आप गाड़ी क्या किस तरीके से चलाते हो, कोई एक्स्ट्रा अगर चीज़ आपको चेंज करानी पड़ेगी, डलानी पड़ेगी, तो उसका डेफिनेटली आपको ज़्यादा कॉस्टिंग देनी पड़ेगी। वही सिमिलर कॉस्ट आपको मिलेंगे होंडा के, बट थोड़ा से ज़्यादा कहीं ना कहीं आपको कॉस्टिंग ज़रूर फील होगी कंपेरेटिवली इन दोनों गाड़ियों के होंडा। अब ड्राइविंग क्वालिटी भाई आपको बहुत बढ़िया मिलेगी तीनों गाड़ियों में। हर गाड़ी में कुछ ना कुछ यहाँ पर कमी और कुछ ना कुछ खूबी होती है, डिपेंड वो करता है कि हमारे ऊपर क्या है, किस सेगमेंट में हम गाड़ी देख रहे हैं और हमें पर्टिकुलरली अपने लिए क्या चाहिए। तो बेसिकली यही होता है, looks, power, performance, space, comfortability, high speed, reselling value, mileage, ये मेन मेन चीज़ें होती है दोस्तों। बाकी छोटी छोटी चीज़ें तो बहुत सारी होती है, कुछ आपको इस गाड़ी में मिलेगी, कुछ इसमें मिलेगी, कुछ उसमें मिलेगी, कुछ कमियां इसमें होगी, कुछ aura में होगी, तो कुछ जो है मारुति में होगी। तो ये सारी चीज़ें मैंने सोचा एक video में आपके सामने कवर करने की कोशिश करूं, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास इंडिया की सबसे ज़्यादा जो बिकने वाली सेडान्स हैं, सब कॉम्पैक्ट सेडान सेगमेंट में जो गाड़ियाँ, वो हमारे सामने यहाँ पर खड़ी हुई है और इसी वजह से ये video मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ। I hope दोस्तों आप लोगों को ये video अच्छी लगी होगी, हेल्प करी होगी। अगर कहीं ना कहीं ये video आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ मेक श्योर कि अपनी इस video को आप लाइक करके, अपने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि आप लोगों के लिए इसी तरीके की वीडियोस हम अपने चैनल पर लेके आते रहते हैं। तो ठीक है भाई, मिलते हैं फिर इसी तरीके की किसी और video में। Thanks for watching, Prashant Chaudhary.